हेलो गाइस, तो welcome back in our YouTube channel. तो आज हम सॉल्व करेंगे biweekly contest 108 के प्रॉब्लम्स। तो ये पहला क्वेश्चन है, आप वीडियो पॉज करके क्वेश्चन पढ़ लो, फिर मैं क्वेश्चन समझाता हूँ। ठीक है, तो क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है कि हमारे पास एक एरे दिया होगा, नम्स जीरो इंडेक्स्ड एरे होगा, और हमें क्या निकालना है कि हाँ, एक चीज ने क्या डिफाइन करी कि एक सब एरे को हम Alternating कब कहते हैं, जब उसकी लेंथ एम है, बेसिकली उसका लेंथ एम है, तो लेंथ उसकी ग्रेटर देन वन होनी चाहिए। और वो कैसे फॉलो करना चाहिए, उसमें ऐसे नंबर्स होने चाहिए S zero S one S zero S one ऐसे करके होने चाहिए नंबर्स, और जो एस वन है वो इक्वल टू होना चाहिए एस जीरो प्लस वन। ठीक है, क्वेश्चन एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड है, कुछ कर, कुछ सोचने की जरूरत ही नहीं है। आप देखो इसमें क्या लिखा हुआ है कि return the maximum length of alternating sub array. ठीक है, एक बार आप कंस्ट्रेंट देखोगे तो कंस्ट्रेंट आएगा सौ। इसका मतलब अगर हमें पता है कि अगर हमें सारे सब एरे भी चाहिए तो आप एन स्क्वायर में निकाल सकते हैं। ठीक है, तो हम कुछ नहीं करेंगे, जब लेंथ सौ है तो एन स्क्वायर तो हमारा आराम से चल जाएगा। तो हम बस क्या करेंगे कि हम सारे सब एरेज देख लेंगे। ठीक है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे कि देखो कोई भी आई से स्टार्ट करेंगे, मतलब सॉरी कोई भी, हाँ आई से स्टार्ट करेंगे और जे से जाते जाएंगे जाते जाएंगे जाते जाएंगे। ठीक है, उसके बाद फिर क्या होगा कि आप ये देखो कि अगर मैंने कोई एक नंबर पिक कर लिया है, ठीक है, तो जो उसका नेक्स्ट नंबर है उससे ये वन छोटा होना चाहिए। ठीक है ना, आप ध्यान समझना, जो पहली कंडीशन है हमारा कि जब हम एस जीरो पिक करेंगे तो जो एस वन होना चाहिए वो बेसिकली वन बड़ा होना चाहिए। ठीक है, तो मैंने जब भी अगर कोई I choose किया और आई प्लस वन से स्टार्ट कर रहा हूं मैं, क्यों? क्योंकि हमें मिनिमम दो लेंथ तो चाहिए ही चाहिए। ठीक है, तो मैंने पहले निकाल लिया कि जो इनिशियली डिफरेंस है वो वन होना चाहिए, क्यों? क्योंकि मुझे पता है कि जो पहले दो नंबर्स हैं एस जीरो उसके बाद एस वन, तो S one minus S zero one होना चाहिए। तो मैंने क्या किया कि आई प्लस वन से दूसरा लूप स्टार्ट करा और nums of J minus nums of J minus one करा, मतलब बेसिकली क्या करो, करंट माइनस प्रीवियस नंबर, अगर वो equal not equal to D है, इसका मतलब ये सब है तो मेरा आंसर हो ही नहीं सकता है। तो मैं इस लूप से जो इनर लूप है वो ब्रेक कर दूंगा। और एक चीज यहाँ नोट करने वाली बात है कि जो अभी करंट जे था ना, उससे पहले तक का जो भी लेंथ रहा होगा वो मेरा आंसर होगा। ठीक है, समझ लो आप कि मान लो कि चार लेंथ के बाद फेल हुआ था तो तीन लेंथ तक तो मेरा सॉरी चार लेंथ तक तो मेरा आंसर हुआ ही, अगर चार के बाद फेल हुआ था तो। वैसे अगर पांच के बाद फेल हो रहा मतलब कि पांच लेंथ वाला तक तो मेरा आंसर होगा ही। तो वो आंसर मैं कैसे निकाल सकता हूँ कि जो जे माइनस आई होगा ना, आप ध्यान से देखो कि फोर्थ पे फेल हुआ है, वन से स्टार्ट किया था, तो फोर माइनस वन करूंगा तीन, क्योंकि फोर पे फेल हो गया था तो वन टू थ्री तीन लेंथ का है। ठीक है, तो हम जे माइनस आई करेंगे तो वो लेंथ आ जाएगा हमें। और एक और चीज क्या इसमें मेंशन करी हुई है कि अगर ऐसा कोई लेंथ हो ही ना, ठीक है, कोई ऐसा एग्जिस्ट कर ही ना रहा हो तो माइनस वन रिटर्न कर देंगे। तो हम यहाँ लास्ट में चेक कर लेंगे कि अगर आंसर ग्रेटर देन वन है तो ही आंसर रिटर्न करेंगे, नहीं तो उसको माइनस वन कर देंगे। और एक और चीज आप ध्यान से देखो, एक और चीज मैंने यहाँ पे क्या लिखी हुई है, एक लाइन लिखी हुई है D is equal to D equal equals to one question mark minus one is to one. इससे मैंने क्या करा है कि मैं चेंज कर रहा हूँ। जैसे आप यहाँ देखो कि एस जीरो के बाद एस वन हो रहा है, एस वन के बाद एस जीरो हो रहा है, तो इसका मतलब क्या है कि अगर इन दोनों के बीच का डिफरेंस वन था तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस माइनस वन होगा, फिर इन दोनों वन के बीच का डिफरेंस वन होगा, तो ऐसे वो अल्टरनेट चलता जाएगा। इसीलिए मैंने यहाँ पे क्या कर दिया कि अगर डी वन है तो उसको माइनस वन कर दो, और जब माइनस वन होगा तो उसको वन कर देंगे। ठीक है, तो आई होप आपको ये प्रॉब्लम समझ में आया होगा। और इसको एक बार रन करके देख लेते हैं कि ये सही सॉल्यूशन है भी कि नहीं है। ठीक है, तो एक बार मैं सबमिट कर देता हूँ। ठीक है, तो ये सॉल्यूशन ऐसी हो गया। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर पूछना, मैं वहीं बता दूंगा। Thank you.